हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं technical sokil. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम बनाने वाले हैं एक high pressure washer, जिसके द्वारा आप कार, बाइक आदि को बिल्कुल आसानी से धो सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, ये pressure washer बिजली की बचत भी करेगा और पानी की भी। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है फ्रेंड्स। और अभी तक भी जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम इस बोतल के द्वारा ये high pressure washer बनाने वाले हैं। तो चलिए लेके चलते हैं इसको स्टूडियो के अंदर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बोतल लेके आ गए हैं हम स्टूडियो के अंदर और ये बोतल फ्रेंड्स मेरे पड़ी थी हंड्रेड रुपए की। अब आप सोच रहे होंगे कि यार मुकेश भाई ये बोतल हंड्रेड रुपए की, वो भी खाली बोतल। नहीं फ्रेंड्स, ये खाली नहीं थी यार, ये भरी हुई थी मिरिंडा से। तो यार वैसे तो काफी सारे घर के अंदर पड़ी रहती है, लेकिन यार जब इस तरह का काम करने का टाइम आता है ना, तब यार ये इस तरीके से ये खाली बोतलें नहीं मिलती है। इसलिए फ्रेंड्स यार मुझे खाली कराना पड़ा घर वालों को पिला पिला के। कोई भी चीज आप समझ लो, जब टाइम आता है ना उस चीज को लेने का, तब नहीं मिलती है। जबकि यार उसको आप दो तीन दिन या पांच दिन पहले ही देखे हो, लेकिन फिर बाद में आपको पता नहीं चलता कि यार वो चीज हमने कहाँ देखी थी। तो पता नहीं यार ये मेरे साथ ही होता है क्या। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप लोगों के साथ में भी इस तरह से होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो अब देखिए फ्रेंड्स, बिना टाइम गवाए इस बोतल के अंदर दो होल करने वाले हैं। एक तो इस जगह करेंगे हम, एक इंच छोड़ के आपको करना है, और एक करेंगे हम यहां से इस ढक्कन के मुंह से आपको एक इंच छोड़ के नीचे की तरफ कर लेना है। कितने बड़े होल करोगे आप, चलिए मैं आपको बताता हूं फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के जो वाल आते हैं ये आपको मिलेंगे साइकिल रिपेयरिंग शॉप से। और ये वाल है फ्रेंड्स बाइक के, आपको साइकिल के परचेज नहीं करने हैं। वैसे फ्रेंड्स यार उसने एक एक के दस दस रुपए ले लिए है और कई बार तो वो लोग इनको फ्री में दे देते हैं। तो ये तो मौके की बात है यार, हो सकता है आपको फ्री में मिल जाए। तो आपको मैंने बता दिया है कि ये कहाँ पर मिलेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, जो हॉल मैं आपको बता रहा था ये इतने बड़े नाप के निकलेंगे और अप्रोक्सीमेटली ये जैसे मैं आपको बता दूं एट एम एम के समथिंग है फ्रेंड्स। तो वो आपको कुछ भी नहीं देखना है, आपको तो बस इतना बड़ा होल करके इन दोनों को फिक्स करना है इस बोतल के अंदर। अब देखिए सबसे पहले मैं होल कर लेता हूं इन दोनों के लिए। तो होल फ्रेंड्स आप मैनुअली भी निकाल सकते हैं, ऐसी ज़रूरी नहीं है कि यार आपके पास इस तरह की ड्रिल मशीन ही हो। लेकिन फिर भी अगर आपको इस तरह की ड्रिल मशीन चाहिए तो मैं लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर वीडियो के कॉर्नर में टेक प्रोडक्ट में मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पर भी निकाल लेते हैं।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमने ये दोनों होल निकाल लिए हैं। और अब देखिए यहाँ पर इन दोनों वालों के अंदर से एक वाल के, अरे कहाँ जा रही है यार, हाँ कहाँ थे हम, यहाँ पर इन दोनों वालों के अंदर से किसी एक वाल के अंदर से फ्रेंड्स हम इसके अंदर वाला आइटम हटा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको नज़दीक से बता देता हूँ, ये जो आप अंदर की तरफ देख रहे हैं ये है इसका वाल, ठीक है, और ये वाल होता है इस पाइप के अंदर। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। और इसको निकालेंगे कैसे, ये देखिए इस तरीके से ये जो चिमटी है इसको हम अंदर की तरफ डालेंगे और चिमटी यहाँ पर टाइट होनी चाहिए फ्रेंड्स। और इस तरीके से घुमा के ये देखिए ये खुल रहा है, ठीक है, ये खुल रहा है फ्रेंड्स, ये देखिए, ठीक है, ये निकल चुका है। अब यहाँ पर सिर्फ पाइप बची हुई है इस तरीके से। तो इसको हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इस बोतल के निचले वाले हिस्से के अंदर लगाएंगे, यानी कि यहाँ पर। तो कैसे लगाएंगे, ये देखिए मैं इसको खोल लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ पर इसके नट को भी खोल लेता हूँ। अब डाल दूंगा इसको इसके अंदर। ये लीजिए फ्रेंड्स, अब हमें फ्रेंड्स ये इसके अंदर कसना है। तो आखिरकार फ्रेंड्स इसके अंदर हमने जुगाड़ लगा ही लिया और देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से हमने यहाँ पर इसको बाहर निकाल लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको हम कस देते हैं इस तरीके से। ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरीके से टाइट हो चुकी है ये। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो दूसरा वाला वाल है इसको हम लगाएंगे ऊपर की तरफ, यानी कि यहाँ पर, जैसा कि अभी आपको मैंने बताया फ्रेंड्स। ये लीजिए फ्रेंड्स, ये तो बिल्कुल आसानी से आ गया है। तो चलिए कस देते हैं इसको। तो यार फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो कोई भी फ्रेंड्स अपने घर पे बिल्कुल आसानी से इसको कर सकता है। और देखिए इससे पानी की भी बचत होगी और बिजली की भी, क्योंकि मोटर तो इसके अंदर कोई लगेगी ही नहीं ना। और बहुत ही सस्ते के अंदर फ्रेंड्स ये बन के तैयार हो जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स इसके अंदर क्या लगेगा, ये दो वाल जो कि बीस रुपए या दस रुपए में आ ही जाएंगे। हो सकता है यार वो फ्री में ही आ जाए। और साइकिल में हवा भरने का तो हर घर में मिल ही जाता है यार। तो ऐसा नहीं कि यार मुकेश भाई उसको भी इंक्लूड करो, क्योंकि यार उसको तो आप साइकिल में हवा भरते हो ना, उसको कहाँ से इसके अंदर बीच में ऐड करेंगे यार पैसे में। सिर्फ इसी को हम ऐड करेंगे, कितने सस्ते में बन गया।
अब देखिए फ्रेंड्स इसको तो हम रख देंगे एक बार साइड के अंदर और यहाँ पर लेंगे इस तरह की पाइप। और ये पाइप फ्रेंड्स आपको मिलेगी सैनिटरी शॉप से, या फिर हो सकता है आपके पास वेस्टेज घर के अंदर भी पड़ी हो। तो ये फ्रेंड्स मैं डेढ़ मीटर लिया हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने यही पाइप क्यों चूज की है, उसका कारण है फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इसका जो मुंह है ये बिल्कुल टाइटली इस पाइप के अंदर आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल टाइट आ रहा है, जो कि हम बाद में लगाएंगे। फिलहाल फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, यार तू क्यों गिरती रहती है, यहाँ पर लेंगे एक यूज्ड पेन। तो देखिए फ्रेंड्स इसको हम किस तरीके से इस पाइप के साथ में अटैच करेंगे। सबसे पहले देखिए ये जो ढक्कन है ये भी हमारे काम में आएगा और ये जो रिफिल है इसकी, इसको हम फेंक देंगे और इसको यहाँ से खोल लेंगे और इसका जो रबर है ऊपर वाला, इसको हम इस तरीके से निकाल लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इसका ये वाला जो मुंह है जो कि आगे की तरफ लगा हुआ था, इसको हम यहाँ पर फिक्स करेंगे पीछे की तरफ। मतलब मैं ये करना चाहता हूँ कि ये मुंह यहाँ पर पीछे की तरफ भी फिक्स हो जाए, साथ ही मैं इसको यहाँ से अच्छे से कवर भी कर दूँ। यानी कि इस ढक्कन को लगाने का मतलब है यहाँ से हवा बिल्कुल भी नहीं निकले, ठीक है। तो ये दो काम हमें करने हैं। तो सबसे पहले देखिए इसको हम किस तरीके से करेंगे। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से तो आएगा नहीं क्योंकि ये मुंह काफ़ी बड़ा है। तो इसको फ्रेंड्स मैं इसके अंदर देखिए किस तरीके से लगाऊंगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमने इसको कर लिया है। और अब देखिए ये पीछे की मुंह की तरफ इस तरीके से लग जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा ये टाइटली हमें अंदर की तरफ फंसाना है, ये देखिए। और एक बार फ्रेंड्स हम इसके मुंह को ढक्कन लगा के देख लेते हैं ताकि ये जितना अंदर जा सके उतना चला जाएगा। और फिर फ्रेंड्स हम इसको अच्छे से फिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैं इंस्टेंट ग्लू का यूज करूँगा। और अब देखिए फ्रेंड्स इस पाइप को हम लगाएंगे इसके पीछे की तरफ। तो यहाँ पर देखिए पाइप बहुत टाइट है और चाहिए भी हमें यही फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स यार काफ़ी मशक्कत कर ली, लेकिन ये पाइप यहीं तक चढ़ी। तो ये इतनी टाइट है कि यहाँ से हवा पास होना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन फिर भी फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये देखिए यहाँ तक मैंने ये पाइप चढ़ाई है, इसके ऊपर फ्रेंड्स हम ये जिप टाई और लगा लेंगे तो ये और भी ज़्यादा मजबूत हो जाएगा पाइप। इसको हम इस ढक्कन के द्वारा पैक कर देंगे, ठीक है। और ये वाला जो पाइप का मुंह है दूसरी तरफ, इसको फ्रेंड्स हम लगाएंगे इस नीचे वाली पाइप पे, जैसा कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था अभी। और ये देखिए ये भी बहुत ही टाइटली लग रहा है और हमें चाहिए भी यही।
तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से टाइट कर दिया है, फिर भी फ्रेंड्स हम यहाँ पर स्टैंड ग्लू के द्वारा इसको और अच्छे से चिपका देंगे। और इसी तरीके से फ्रेंड्स देखिए ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर फिक्स है, फिर भी फ्रेंड्स हम यहाँ पर स्टैंड ग्लू और डाल देंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर ये pressure washer बनके तैयार हो गया है। और अब देखिए फ्रेंड्स मैं आपको इसको चेक करवाता हूँ कि ये किस तरीके से काम करने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसके अंदर पानी भर लेते हैं बोतल के अंदर। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, तो यहाँ पर इस ढक्कन को हम खोल लेंगे और इसमें पानी भर लेंगे। और अब यहाँ पर देखिए इसको बिल्कुल पैक कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है, ताकि हवा बिल्कुल भी लीकेज नहीं हो। तो देखिए फ्रेंड्स कहीं से भी यहाँ पर हवा लीकेज नहीं हो रही है, यानी कि पानी बाहर की तरफ नहीं आ रहा है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर भरेंगे हवा। तो देखिए फ्रेंड्स, तो थोड़ा सा फ्रेंड्स हमारा जो हवा वाला पंप है यहाँ से ख़राब है, तो इसे मुझे यहाँ से पकड़ना होगा। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम इसके अंदर हवा भर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स ये देखिए ये रख दिया मैंने बोतल को। और अब देखना फ्रेंड्स आप प्रेशर देखना सामने वाली दीवार पे, जो कि यहाँ से थर्टी फीट की दूरी पे है फ्रेंड्स। देखना फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स काफ़ी दूर तक देखिए इसका जो प्रेशर है वो जा रहा है। और इसको हम इस तरीके से बंद भी कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इस ढक्कन का यूज किया है। अब देखना फ्रेंड्स यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो बाइक है इसको हम यहाँ पर धोएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स जब हम इसको डिब्बे से इस तरीके से धोते रहते हैं तो अंदर तक पानी की जो धार है वो नहीं जा पाती है, जिससे अंदर की तरफ का जो कचरा है वो बाहर नहीं निकल पाता। तो इसके द्वारा फ्रेंड्स हम इसको धोएंगे। देखना फ्रेंड्स आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो जब फ्रेंड्स इसका पानी ख़त्म हो जाए तो आप उसको दोबारा से भर सकते हैं बहुत ही इजीली। और इतना सा ही पानी फ्रेंड्स काफ़ी टाइम तक चलता है, तो इससे पानी की बचत भी होगी और बिजली की बचत भी होगी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने बाइक के अच्छे से सर्फ लगा दी है इसको गीला करके। और अब देखिए फ्रेंड्स हम इस pressure washer के द्वारा इसको धोएंगे। देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने बाइक को तो धो दिया है और इसी तरीके से फ्रेंड्स आप कार को भी वॉश कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये high pressure washer machine बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा। साथ ही फ्रेंड्स अगर आपके भी कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।